दोस्तों, Loksabha chunav आने वाले हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक अपना voter ID नहीं बनाया तो आज के इस वीडियो में आप सीखोगे कैसे आप Ghar baithe online बना सकते हो। तो वोटर हेल्पलाइन इस ऐप को आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। 20 एमबी का ये ऐप है। जैसे ही आप इसको डाउनलोड कर लोगे उसके बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इंटरफेस कुछ इस प्रकार आपको मिलेगा। अगर आपने यहाँ पर पहले कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको न्यू यूज़र वाले इस सेक्शन पर क्लिक करना है। न्यू यूज़र वाले सेक्शन पर क्लिक करने के बाद आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अपना मोबाइल नंबर आपको वहाँ पर एंटर करना होता है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको ओटीपी आता है। ओटीपी आने के बाद आपको वहाँ पे अपना पासवर्ड क्रिएट करना होता है। जब आप अपना यहाँ पे पासवर्ड भी क्रिएट कर लोगे उसके बाद आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप ये पूरी प्रोसेस कर दोगे तो फिर आप इजीली लॉगिन कर पाओगे। तो लॉगिन करने के लिए आपको फिर अपने होम सेक्शन पर आना होगा, जहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर करना है। फिर लॉगिन नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ये प्रोसेस कर लोगे तो उसके बाद आपके सामने इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर बहुत सारी सुविधाओं का लाभ आप उठा सकते हो। हमको फिलहाल अपना आईडी बनाना है, voter ID बनाना है, तो वोटर रजिस्ट्रेशन वाले इस वाले सेक्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो उसके बाद आपके सामने नया इंटरफेस खुलेगा। आपको Form 6 यहाँ पे फिलअप करना होता है। तो जो भी नया voter ID बनाता है तो उसको Form 6 फिलअप करना होता है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो उसके बाद आपके सामने नया इंटरफेस खुलेगा। तो अब आपको यहाँ पे लेट्स स्टार्ट वाला एक बटन नीचे की तरफ दिखेगा, उस वाले बटन को आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको लेट्स स्टार्ट वाला बटन जो दिखा उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नई स्क्रीन खुल जाएगी। यहाँ पर अब आप पहली बार अपना voter ID बना रहे हो तो yes I am applying for the first time इस वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आपको यहाँ पर फिर एक बटन दिख जाएगा नेक्स्ट वाला, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ये प्रोसेस कर लोगे तो उसके बाद अब आपको अपनी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे फिलअप करनी होती है। अपना स्टेट की इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर डालनी होती है। अपना डिस्ट्रिक्ट जो भी आपका ज़िला है वो, असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी जो भी आपकी वहाँ पर है वो भी आपको वहाँ पर फिलअप करनी होती है। डेट ऑफ बर्थ जो भी आपका डॉक्यूमेंट में डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पे एंटर करना होता है। और फिर आपका यहाँ पे जो भी आपका डॉक्यूमेंट लगाना चाहते हो वो आप यहाँ पे से सिलेक्ट करने के बाद लगा सकते हो। आधार कार्ड है तो आधार कार्ड लगा सकते हो। उसके बाद आधार कार्ड की फोटोकॉपी यहाँ पे अपलोड करनी होती है। फिर नेक्स्ट वाला बटन यहाँ पर क्लिक कर देना होता है। फिर आगे की प्रोसेस में आपको अब अपनी यहाँ पे कोई फ़ोटो अपलोड करनी होती है और उसके बाद अपना जेंडर आपको सिलेक्ट करना होता है। फिर अपना नाम यहाँ पर एंटर करना आपका होता है, जो भी आपका नाम डॉक्यूमेंट है। उसके बाद हिंदी में यहाँ पर लिखना होता है। उसके बाद जो भी आपका सरनेम है उसको यहाँ पे अंग्रेजी में लिखना है और हिंदी में फिर यहाँ पे नीचे लिखना है रीजनल में। उसके बाद अपना आधार नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना होता है। अगर आधार कार्ड नहीं है तो इस वाले बॉक्स को चेक कीजिए। अगर आधार नंबर है तो आधार नंबर आप एंटर कर लीजिए। उसके बाद मोबाइल नंबर आपको अपना यहाँ पे एंटर करना होता है। अपने रिलेटिव जो भी आपके पेरेंट्स का नंबर है वो आप एंटर कर लीजिए। अपनी ईमेल आईडी एंटर कर लीजिए। ईमेल आईडी अगर रिलेटिव की है तो वो भी आप एंटर कर लीजिए। अगर आपको डिसेबिलिटी है तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट वाला बटन को क्लिक कर लीजिए।
इतना कर दिया है तो उसके बाद फिर आपको यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन देनी होती है। अपना रिलेशन यहाँ पर आपको बताना होता है, जिसके साथ भी आप इन्फॉर्मेशन देना चाहते हो तो फादर के साथ है तो फादर का यहाँ पर आपको नाम लिखना होता है और फादर का लास्ट नेम तो फादर की इन्फॉर्मेशन आपको देनी है। फिर नेक्स्ट वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। ये प्रोसेस अगर आपने कर दिया तो उसके बाद फिर आपको यहाँ पे अपना एड्रेस की इन्फॉर्मेशन देनी होती है। अपना house, building number, apartment number आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है, अपना स्ट्रीट एरिया जो भी आपका है। उसके बाद जो भी आपका विलेज है, टाउन है, वो एंटर करना होता है। इन्फॉर्मेशन देने के बाद फिर आपको अपना पोस्ट ऑफिस की इन्फॉर्मेशन देनी होती है। फिर अपना पोस्ट ऑफिस का पिन कोड आपको यहाँ पर देना होता है, जो भी आपकी तहसील है वो आपको एंटर करनी होती है। उसके बाद एड्रेस प्रूफ के लिए आप आधार कार्ड का इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हो। फिर उसकी फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करनी होती है। फिर जो रिलेशन आपने बताया है कि जिसकी इन्फॉर्मेशन आप देना चाहते हो, जैसे फादर की आपने दे दी तो फादर वाले बॉक्स पर क्लिक करने के बाद तो अपने फादर का नाम यहाँ पे आपको मेंशन करना होता है। उसके बाद अगर उनके पास voter ID card है तो वो भी आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे ये ऑप्शनल रखा गया है। उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर लोगे तो उसके बाद फिर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन देनी होती है, जहाँ पर अपना स्टेट का नाम, अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको देना होता है, अपना विलेज और टाउन जो भी आपका है वो एंटर करना होता है। तो जिस घर में आप जब से रह रहे हो तो वहाँ की इन्फॉर्मेशन भी आपको देनी होती है। तो वो सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप अच्छे से कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे अपना नाम यहाँ पे एंटर करना होता है और जिस जगह से आप ये एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर रहे हो वो वाली जगह आपको वहाँ पर मेंशन कर देनी है। उसके बाद डन वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना होता है। जैसे आप पूरी प्रोसेस कर दोगे तो आपके सामने Form 6 आपके सामने पूरा खुल के आ जाएगा, जो आपने फिलअप किया पूरी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर शो हो जाएगी। तो अच्छे से एक बार उस इन्फॉर्मेशन को देख लीजिए ताकि जो आपका voter ID card बने अच्छे से बन जाए, ये डिटेल्स उसमें आ जाए। अगर आप लोगों ने गलतियां कर दी तो उसको सुधार सकते हो आप, अभी बाद में आपको मौका नहीं मिलेगा। उसके बाद आपको लास्ट में यहाँ पे कंफर्म वाला एक बटन नीचे की तरफ दिख जाएगा, उस कंफर्म बटन को आप जैसे क्लिक करोगे तो फिर आपको यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन होगा वो हो जाएगा और एक या फिर दो हफ्ते के अंदर अंदर आपका voter ID card आपके घर तक पहुँच जाएगा, जो भी एड्रेस आपने यहाँ पर दिया है। तो कंफर्म करने के बाद रजिस्ट्रेशन संख्या आपको मिलती है, उसकी मदद से आप ट्रैक कर सकते हो आपका जो voter ID card है कहाँ है, कब तक आपके घर तक पहुँचेगा। तो इस प्रकार आप घर बैठे ही अपना वोटर आईडी मंगा सकते हो। काफ़ी सिंपल स्टेप में ये प्रोसेस आप लोग कर दोगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ, जहाँ पर आप कुछ और नया सीखोगे, नया जानोगे।